अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, मैं आपको welcome करता हूँ MGT510 Total Quality Management के लेक्चर नंबर 16 में। लेक्चर नंबर 16 का मेन टाइटल है Juran and Crosby on quality and quality is free. इस लेक्चर के अंदर जो हाईलाइटेड नोट्स मैं यूज़ कर रहा हूँ ये फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। ये नोट्स आप किस तरीके से ले सकते हैं वीडियो को देखें, वीडियो के एंड में इंशाल्लाह मैं आपको बता दूंगा। आज के लेक्चर में टॉपिक्स हम कवर करने वाले हैं उसमें नंबर वन टॉपिक है the Juran philosophy and trilogy. Second हमारा टॉपिक होगा quality planning, quality control, quality improvement, Crosby philosophy and contribution. हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। जैसे कि आपको पता है मिड टर्म आ रहे हैं तो हमने एक टारगेट सेट किया है कि अगर हमारे 2500 सब्सक्राइबर हो जाते हैं या आप लोगों का रिस्पांस अच्छा आएगा, आप लोग अच्छे तरीके से चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक शेयर करेंगे, तो इंशाल्लाह हम आपके लिए जो है वो मिड टर्म से रिलेटेड गेस पेपर फॉर्म के यानी कि सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी बना के अपलोड करेंगे और उसके साथ साथ जो mcqs हैं वो भी बना के अपलोड करेंगे। तो काइंडली जो भी इस वीडियो को देख रहा है वो वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें अपना टारगेट अचीव करने में हेल्प करें। एंड एट the end आप हमारी हेल्प करेंगे तो हम आपकी हेल्प करेंगे कि आप अच्छी सी जी पी ए स्कोर कर सकें। तो आइए मिलजुल कर हम काम करेंगे तो हम अच्छे तरीके से इस चैनल को और आपकी स्टडी को जो है आगे लेके चल सकते हैं। तो आइए बिना किसी टाइम को वेस्ट किए हम अपने लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हमने स्लाइड्स में देखा था, हमारे लेक्चर का मेन टाइटल है Juran and Crosby on quality and quality is free. तो इसका पहला जो टॉपिक है हमारा the Juran philosophy and trilogy. The Juran trilogy is registered trademark of Juran Institute Incorporation. यहाँ पे बात हो रही है कि जुरान ट्रायोलॉजी जो है ये एक रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क है, जुरान इंस्टीट्यूट है जिसमें जुरान की फिलोसफी और ट्रायोलॉजी जो है वो उसको पढ़ाया जाता है या उसको यूज़ किया जाता है। Juran quality magic in three step. तो इसका जो मेन टाइटल हमने दिया है, जो मैंने नोट्स बनाया उसमें दिखा है कि जुरान, जुरान जो है वो उनकी क्वालिटी अगर आप अडॉप्ट करते हैं तो मैजिक हो जाता है और इस मैजिक के जो थ्री स्टेप्स हैं वो नीचे हैं। मैजिक से मुराद यहाँ पर ये है कि अगर आप इन थ्री स्टेप्स को अडॉप्ट कर लेते हैं तो एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आप जो है वो अच्छे तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं और जो प्रोडक्ट्स वगैरह आप बना रहे हैं उनकी क्वालिटी जो है वो आउटस्टैंडिंग हो सकती है। Joseph M Juran has a special recipe for top notch quantity called the quality trilogy. Imagine it's a super trio. तो जुरान की जो टॉप मोस्ट फिलोसफी है उसको क्वालिटी ट्रायोलॉजी कहा जाता है, जिसके स्टेप्स जो हैं वो नीचे दिए गए हैं। नंबर वन पे है क्वालिटी प्लानिंग, या इसको आप ये भी कह सकते हैं गेट रेडी फॉर एक्शन। हर चीज़ का एक स्लोगन होता है, नारा होता है, जैसे हमारे मुल्क का नारा है, कोई पाकिस्तान बोले तो हम आगे से जिंदाबाद बोलते हैं। इसी तरीके से क्वालिटी प्लानिंग का जो स्लोगन जुरान ने दिया हुआ है गेट रेडी फॉर एक्शन, कि आप अमल करने के लिए जो है वो तैयार हो जाएं। What is it? Plan to make things customer will love. कि क्वालिटी प्लानिंग से क्या मतलब है कि आपने ये प्लान करना है कि आप ऐसी प्रोडक्ट बनाएंगे या ऐसी चीज़ें बनाएंगे जिससे कस्टमर जो है वो उसको देख के उसकी मोहब्बत में या इश्क में गिरफ्तार हो जाए कि इतनी अच्छी चीज़ें आपने बनानी है, क्योंकि जिस चीज़ से मोहब्बत हो जाती है वो चीज़ इंसान को बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो आपने इस तरीके से काम करना है कि कस्टमर जो है वो उन चीज़ें जो हैं वो उनके दिल को भा जाएँ और उनको अच्छी लगना शुरू हो जाए। Know what they want and design it just right. आपको पता होना चाहिए कि कस्टमर की वांट्स क्या हैं और आप उसको डिज़ाइन इस तरीके से करें जैसे उनको चाहिए। एग्जाम्पल यहाँ पे हम देखते हैं, if you are making a new video game find out what players love, plan cool feature and design a game they can't resist. कि आपने, अगर आप एक वीडियो गेम डेवलपर हैं तो आपने उसकी क्वालिटी को किस तरीके से प्लान करना है कि आपने जो है वो एक नया वीडियो गेम बनाना है और वहाँ पे आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि जो प्लेयर्स हैं उनको क्या चीज़ अच्छी लगती है, कौन से फीचर्स अच्छे लगते हैं, तो आपने उनको जो चीज़ें अच्छी लगती हैं उसके मुताबिक जो है वो गेम बनाना है और अच्छे और कूल फीचर्स जो हैं वो उसमें डेवलप करने हैं और इस तरीके से गेम को प्लान करना है, ऐसा गेम डिज़ाइन करना है कि जिससे वो लाजमी उससे खेले ही खेलें, उससे दूर ना हट पाएँ, उनसे दूर ना रह पाएँ। इस तरीके से आपने करना है। उसके बाद सेकंड स्टेप होता है quality control, keep things in check, कि जो भी चीज़ें आप बनाएं उनको चेक करते रहें। What is it, keep an eye how well you are doing. कि आपने प्लानिंग तो कर ली, उसके बाद जब आप अमल करना शुरू करेंगे, काम करना शुरू करेंगे, तो आपने ये देखना है कि आप प्लान के अकॉर्डिंग काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे, आपकी परफॉर्मेंस ठीक जा रही है या नहीं जा रही। Compare it to your plan and fix anything that's off. आपने अपने प्लान के साथ अपनी जो परफॉर्मेंस है उसको कंपेयर करते रहना है और जो चीज़ आपसे छूट रही है, जो काम आप नहीं कर पा रहे उसको आपने फ़ौरन फिक्स कर लेना, ना कि आपने एंड तक जाना है। क्योंकि आप अगर अपने प्लान के अकॉर्डिंग कंट्रोल नहीं करेंगे, अपनी चीज़ों को कंपेयर नहीं करेंगे, तो क्या होगा, एट the and आप एक अच्छा प्रोडक्ट नहीं बना पाएंगे और आपको सारे स्टेप रिवर्स करने पड़ेंगे, उसमें कॉस्ट भी इन्वॉल्व होगी और आपकी एफर्ट भी इन्वॉल्व होगी। एग्जाम्पल लाइक अ टीचर, एक टीचर की यहाँ पर एग्जाम्पल ले लें जो कि होमवर्क चेक करता है, और आप कंपनी क्या कर, टीचर क्या करता है, बच्चे को होमवर्क देता है तो वो उसको चेक कर रहा होता है कि हाँ भाई बच्चे की परफॉर्मेंस ठीक है या नहीं है, उसने काम ठीक से किया या नहीं किया। A company checks its product to make sure they match the plan. और कंपनी जो है वो अपने प्रोडक्ट चेक करती है किस तरीके से कि हाँ जो उसने प्लान किया है वही प्रोडक्ट बना पा रहे हैं या नहीं पा रहे। थर्ड स्टेप जो होता है वो होता है quality improvement, aim for stars, कि आप जो है वो सितारों तक पहुंचने की जो है वो कोशिश कर लें, या जो बोलते हैं कि चांद तारे तोड़ के लाऊंगा, इस तरीके की आपने मेहनत करनी है। What is it, always try to do better. आपने हमेशा कोशिश करना है कि अच्छे से अच्छे तरीके से आप काम कर सके। Find way to make thing awesome and better, getting better. कि आपने कोशिश करनी है कि आप जो प्रोडक्ट बना रहे हैं उसको अच्छा बनाते रहें और उसमें मजीद अच्छाई की कोशिश आपने करते रहना है। एग्जाम्पल ले लें, if you are a chef, एक बावर्ची की एग्जाम्पल ले लें। Keep experimenting with new recipes and जो डिशेज इवन टेस्टियर। अगर जो एक बावर्ची है या एक शेफ है वो अगर एक्सपेरिमेंट करता रहता है, यानी कि वो जो चीज़ें बनाता है उसको बार बार कोशिश करता है कि अच्छी से अच्छी रेसिपी बनाए, अच्छी से अच्छी डिशेज बनाए, एक डिश को बार बार वो मुख्तलिफ तरीक़ों से बनाने की ट्राई करता है, तो इससे क्या होगा कि वो बहुत जायकेदार चीज़ें बनाना शुरू कर देगा। Remember it's having a secret power to make everything do super High quality. अब देखें कि एक सीक्रेट पावर होता है, एक जो शेफ़ होता है उसके पास एक सीक्रेट रेसिपी आ जाती है जिसकी वजह से वो जो है वो बहुत ज़्यादा मशहूर हो जाता है। जैसे आप लाहौर की एग्जांपल ले लें तो फज्जे के पाए हैं, तो वो बहुत ज़्यादा मशहूर क्यों हैं? कि उनकी एक सीक्रेट रेसिपी, आप उसे जाके पूछे यार आप ये बनाते कैसे हैं, तो वो आपसे सीक्रेट रेसिपी शेयर नहीं करेगा। अगर आप यूट्यूब पर वीलॉग्स वगैरह देखेंगे तो कितने यूट्यूबर्स ने उनसे सवाल किया है कि आप जो है अपनी रेसिपी शेयर कर दें, वो बोलते हैं ये सीक्रेट है, हमारे ख़ानदान के साथ चलते आ रहा है, क्योंकि ये बहुत पुरानी इनकी शॉप है पाए की और बहुत ज़्यादा देर से वक्त से चलती आ रही है। अब जो लाहौर जाता है और वो ज़रूर फज्जे के पाए जो है वो टेस्ट करता है। तो इनकी एक सीक्रेट रेसिपी है, दादा ने बेटे को बताया, फिर उन्होंने आगे अपने बेटे को बताया, तो एंड इस तरीके से चल रही है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, एक्सपेरिमेंट करते रहें और चीज़ों को आगे बढ़ाते रहें। असल चीज़ जो है वो क्वालिटी होती है जो आपके ऑर्गेनाइजेशन को या आपके बिजनेस को आगे लेके जाती है। सेकंड हमारा स्टेप जो है वो क्वालिटी प्लानिंग है। Quality planning involve the developing the product system and processes need to meet और exceed customer expectation. The following steps are required. Quality planning का सिंपल सा मतलब ये होता है कि आपने ऐसे प्रोडक्ट डेवलप करने हैं, ऐसा सिस्टम और ऐसा प्रोसेस आपने डेवलप करना है जो कि कस्टमर की एक्सपेक्टेशन को मीट करे। अब इसके लिए कौन से स्टेप्स आपको परफॉर्म करने पड़ते हैं वो देख लेते हैं, वो यहाँ पे दिए हुए हैं। डिटरमाइन हु कस्टमर आर, आपको पता होना चाहिए कि आपके कस्टमर कौन हैं, कस्टमर की नीड्स क्या हैं। ऐसे प्रोडक्ट बनाएं, उनमें ऐसे फीचर बनाएं जो कस्टमर की नीड्स को रिस्पॉन्ड करें। Develop system and processes that allow the organization to produce this feature. आप ऐसे सिस्टम्स बनाएं, ऐसे प्रोसेसर बनाएं जो ऑर्गेनाइजेशन को अलाउ करें कि वो ये सारे फीचर्स जो हैं वो ऐड कर सकें। Deploy the plan to operational level, जो आपने प्लान बनाया है उसको डिप्लॉय करें। डिप्लॉय करने का मतलब ये होता है उसको इम्प्लीमेंट करें, उस पर अमल करें ऑपरेशनल लेवल तक। ऑपरेशनल लेवल क्या है? जहाँ पे आपकी प्रोडक्ट बन रही है, मुख्तलिफ प्रोसेस से गुजर रही है, तो वहाँ तक आपका प्लान जो है, अगर आपने बोला है क्वालिटी अच्छी करनी है तो क्वालिटी जो वहाँ तक जो है वो क्वालिटी प्लानिंग जो है वो इम्प्लीमेंट होनी चाहिए। आपके जो वर्कर्स हैं वो आपके प्लान के साथ अलाइन होने चाहिए और उनको भी ये होना चाहिए, क्योंकि हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर बताया quality is every one responsibility, not only the management responsibility. Quality control की बात कर लेते हैं। The control of quality involve the following processes, यानी कि अगर आप क्वालिटी कंट्रोल करना चाहते हैं तो फॉलोइंग प्रोसेस जो हैं वो आपके अच्छे होने चाहिए। एक्सेस एक्चुअल क्वालिटी परफॉर्मेंस, आप जो है वो आपका एक्सेस होना चाहिए कि एक्चुअली क्वालिटी कैसे चल रही है। अब आप ये कैसे एक्सेस करेंगे, तो आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन जो प्रोडक्ट बना रही है उसको आप चेक कर सकें, उसकी चेकिंग के लिए जो इंस्ट्रूमेंट वगैरह रिक्वायर्ड हैं वो आपके पास होने चाहिए, जो प्रोसेसेस रिक्वायर्ड हैं वो आपके पास होने चाहिए। कंपेयर परफॉर्मेंस विद गोल्स, आपका जो गोल सेट किया है आपने और आपकी जो परफॉर्मेंस है उसको कंपेयर करें कि हाँ हमने ये गोल सेट किया था, ये टारगेट सेट किया था, उस टारगेट को हम अचीव कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे। Act on differences between performance and goal, आप अपने डिफरेंसेस देखें कि परफॉर्मेंस और गोल के दरमियान क्या डिफरेंसेस हैं, उनको चेक करें एंड देन उनको मैच करें, उन पर काम करने की कोशिश करें और उनको ओवरकम करें। उसके बाद है क्वालिटी इंप्रूवमेंट।
Super charge quality with Juran step. Juran ने कुछ स्टेप्स बताए, अगर वो स्टेप्स आप फॉलो कर लेते हैं तो आप अपनी क्वालिटी को सुपर चार्ज कर सकते हैं। जिसमें नंबर वन स्टेप है बिल्ड द क्वालिटी बेस। ये क्या है? Create the setup for making things better every year. आप एक सेटअप बनाएं कि आपकी जो चीज़ें हैं, आपके जो प्रोडक्ट के प्रोसेसेस हैं, उनको हर साल आप बेहतर कैसे कर सकते हैं। एग्जाम्पल यहाँ पे दी हुई है, imagine you have a gaming console, every year updated software and feature to keep players happy. अगर आपके पास एक गेमिंग कंसोल है या एक गेमिंग सॉफ्टवेयर है, या आप अपने एंड्रॉयड में देखते होंगे, जो आप एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं, उसमें क्या होता है कि अक्सर जो है वो अपडेट आ रही होती है, जो हमें वो मोबाइल जो है वो मैसेज दे रहा होता है कि भाई आपके पास जो है वो एक अपडेट आ गई है, इस अपडेट को डाउनलोड कर लें। जब हम उस अपडेट को डाउनलोड कर देते हैं, वो इंस्टॉल करते हैं, इंस्टॉलिंग में बहुत टाइम लेता है, पूरा प्रोसेस चलता है। जैसे कंप्यूटर के अंदर विंडोज़ इंस्टॉल होती है या कंप्यूटर में भी विंडोज़ की अपडेट आती है। ये अपडेट्स किस लिए आती हैं? ये अपडेट इसलिए आती हैं कि कुछ नए सॉफ्टवेयर्स होते हैं, कुछ बग्स वगैरह आ रहे होते हैं जो लोग रिपोर्ट कर रहे होते हैं कि भाई माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ जो है वो चलते चलते हैंग हो जाती है या क्लॉक का टाइम जो है वो सेट नहीं रहता, इस तरीके की चीज़ें हो रही होती हैं। तो वो जो है वो इस चीज़ को चेक करने के लिए जो है एक अपडेट रिलीज़ करते हैं, जिसके अगेन जो है वो सेटअप ठीक हो जाता है। तो आपने क्या करना है, हर ईयर जो है वो इस चीज़ को इम्प्रूव करते जाना है। सेकंड स्टेप हमारा है spot and fix the weak spot. What is it? Find places where things can be better and start project to fix them. अब आप देख रहे होते हैं कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जब आप काम कर रहे होते हैं तो क्या होता है, कुछ चीज़ें जो हैं वो ख़राब होना शुरू हो जाती हैं। कुछ जगह कुछ ऐसे प्रोसेसेस आपको आइडेंटिफाई होते हैं जहाँ पे काम ठीक नहीं हो रहा था, जहाँ की वजह से प्रॉब्लम जो है वो आ रही होती है। तो आपने क्या करना है, ऐसे एरियाज को आइडेंटिफाई करना है और उनको जो है वो फिक्स करना है। एग्जाम्पल यहाँ पे देते हैं, like finding a scratch on your favourite toy, fix to make it look and work like new. अब आप यहाँ पे टॉय की एग्जांपल दी गई है, आप अपने मोबाइल की एग्जांपल ले लें। कुछ लोगों को जो है वो मोबाइल से बहुत ज़्यादा प्यार होता है। जब आप नया नया मोबाइल लेते हैं तो अगर उसके स्क्रीन प्रोटेक्टर पे एक ज़रा सा निशान भी आता है, स्क्रैच भी आता है, तो आप फ़ौरन जाते हैं उस प्रोटेक्टर को जब तक आप चेंज नहीं करवाते, उस ग्लास कवर को आप चेंज नहीं करवाते, स्क्रीन पे जो ग्लास लगा हुआ आपको सुकून नहीं मिलता। फिर क्या होता है, थोड़ा वक्त गुजरता है, उसके बाद दो तीन ग्लास आए हुए होते हैं, उसमें पूरा क्रैक आया हुआ होता है, आप नॉर्मली चला रहे होते हैं, क्योंकि आपकी उसके साथ मोहब्बत वो उस तरीके से नहीं रहती। तो आपने क्या करना है कि जो स्पॉट्स हैं उनको फिक्स करते जाना है। ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ऐसा नहीं होता, जैसी मोहब्बत आपको पहले दिन अपनी चीज़ों से होती है, प्रोडक्ट से होती है, एट द एंड जब तक आप ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे होते हैं, जो लोग क्वालिटी से एसोसिएटेड होते हैं उनकी कोशिश होती है कि हमेशा अच्छी क्वालिटी दी जाए। Team up for quality, form a team to take charge of each project and make sure it get done. Quality को इंप्रूव करने के लिए जुरान का एक स्टेप है। जुरान कहते हैं कि आप एक टीम बना लें और वो उस टीम का प्रोजेक्ट सिर्फ ये होना चाहिए कि चीज़ों को जो है वो अच्छे तरीके से क्वालिटी वाइज ओके करके आगे भेजें। एग्जाम्पल्स ये क्या है, think of a sports team. आप एक स्पोर्ट्स टीम की एग्जाम्पल ले लें, each player has a role and together they store bid victories. यानी कि अगर आप क्रिकेट की एग्जाम्पल ले लें तो हर बॉल हर प्लेयर का जो है वो अपना रोल होता है। कुछ ओपनर्स आते हैं, उनकी जो है वो सिर्फ बैटिंग करना रोल होता है, मिडिल ऑर्डर आते हैं, उनकी बैटिंग के और रोल होते हैं, इसी तरीके से स्पिन बॉलिंग होते हैं, विकेट कीपर होता है और फास्ट बॉलर्स होते हैं। तो हर किसी का अपना रोल होता है और जब वो मिलजुल के काम करते हैं तो वो अच्छे तरीके से, यानी कि एक अच्छी विक्ट्री स्कोर कर पाते हैं। Equip team for success, give team what they need to find the problem, come up with solution and keep improvement going. आप जो है वो अपनी टीम तो आपने बना ली, लेकिन टीम को जो है वो आप रिस्पॉन्सिबिलिटी भी दें, उनको गैजेट्स प्रोवाइड करें, उनको जो टूल्स रिक्वायर्ड हैं, जो ट्रेनिंग रिक्वायर्ड है वो प्रोवाइड करें और उनको डिसीजन मेकिंग की पावर दें, सजेशन की पावर दें कि वो आपके पास आके सजेशन दे सकें और उसका सोल्यूशन बता सकें कि यहाँ पे इस तरीके से इस चीज़ को हम इम्प्रूव कर सकते हैं, इस प्रोसेस को इम्प्रूव कर सकते हैं। Example, if you are a detective on the project team you need to tool like magnifying glass and clues to solve the mystery. अब यहाँ पे एक एग्जांपल देखिए, अगर आप डिटेक्टिव हैं प्रोजेक्ट टीम के अंदर तो आपके पास टूल क्या होना चाहिए, मैग्नीफाइंग ग्लास होना चाहिए। अगर आप बहुत बारीक प्रोडक्ट पे काम कर रहे होते हैं तो आपने क्या होता है, आपके पास मैग्नीफाइंग ग्लास होना चाहिए और आपके पास क्लूज वगैरह होना चाहिए कि आप जो है वो प्रॉब्लम को जो है वो सॉल्व कर सके। Remember it's like having a super hero team for quality that never stop getting better. अब एंड में यहाँ पर बता रहे हैं कि आपको ये याद होना चाहिए कि आपके पास एक सुपर हीरो टीम होनी चाहिए जो कि क्वालिटी इस अगर आपकी जिसका मकसद ये होना चाहिए कि क्वालिटी जो है वो हमेशा बेहतर होती रहे। अब सुपर हीरो टीम आप किस तरीके से बनाएंगे, आप इस तरीके से बना सकते हैं कि आप जो है वो उनको ट्रेन करें, क्वालिटी से रिलेटेड जितने टूल्स वगैरह इनको रिक्वायर्ड है उनको इक्विप करें ताकि वो अच्छे तरीके से परफॉर्म कर सकें। उसके बाद है Crosby philosophy and contribution. Meet Crosby quality guru. जैसे कि हम जुरान की बात कर रहे थे, हमने डेमिंग की बात करी, इसी तरीके से क्रॉस्बी हैं, ये भी एक क्वालिटी गुरु हैं, क्वालिटी के लिए इन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया। इनकी स्टोरी क्या है, Philip B Crosby quality hero work I T T for 14 years before starting his own quality improvement firm in 1979। Crosby ने जो है अपनी एक फर्म बना ली थी क्वालिटी इंप्रूवमेंट की 1979 के अंदर। ये एक इंपॉर्टेंट mcqs हो सकता है, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन मे बी पॉसिबल कि आ जाए। दूसरा क्या है कि पहले ये आईटीटी एक फर्म थी, किसी और की फर्म थी, उसमें 14 साल तक इन्होंने काम किया, उसके बाद इन्होंने एक अपनी फर्म बना ली। Quality definition according to Crosby, quality की डेफिनेशन क्या थी, it's simply making thing exactly how the customer want. उनके मुताबिक ये था कि भाई आप ऐसी प्रोडक्ट बना दें जो कस्टमर को चाहिए, सिंपल ये क्वालिटी है। की आइडियाज क्या थे कि जीरो डिफेक्ट होने चाहिए, aim for perfection, not mistake allowed. Crosby के मुताबिक ये था कि आपका मकसद जो है वो परफेक्शन होना चाहिए, कोई भी मिस्टेक अलाउड ही नहीं है, प्रिवेंशन is the key. अब वो क्या बोलते थे कि प्रिवेंशन जो है वो एहतियात जो है वो की है, आप एरर्स को जो है वो रोक लें इससे पहले कि जो हो। इनके फेमस वर्क की बात कर लेते हैं, कॉस्ट ऑफ क्वालिटी इनका फेमस वर्क है, एब्सोल्यूट ऑफ क्वालिटी मैनेजमेंट इनका फेमस वर्क है। कॉस्ट ऑफ क्वालिटी क्या है, showed how getting it right at the first time save money. इसके अंदर क्रॉस्बी ने बताया कि किस तरीके से आप अगर पहली दफ़ा काम ठीक कर लें तो आप बहुत से पैसे बचा सकते हैं। तो उसके बाद ये क्लेम करते हैं कि क्वालिटी जो है वो फ्री है, doing thing right from the start doesn't cost it pays. ये कहते हैं कि अगर आप पहली दफ़ा काम सही कर लें तो ये आपको बहुत ज़्यादा कॉस्ट नहीं लगती, बल्कि ये आपको पे करती है। किस तरीके से वो जब हम क्वालिटीज़ फ्री पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। क्रॉस्बी ने 14 स्टेप दिए थे, a guide to rocking quality improvement, एक पूरे स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बनाया था जिस तरीके से आप क्वालिटी को जो है अच्छा कर सकते हैं। इनकी जो फिलोसफी है उसकी हाईलाइट्स यहाँ पे दी गई हैं। Absolute of quality management, Crosby golden rule for quality axis basic element of improvement, the building blocks for making things better.
यानी कि एब्सोल्यूट क्वालिटी मैनेजमेंट में कोर्सेज ने क्या कराया था कि उन्होंने बेसिक एलिमेंट्स दिए थे इंप्रूवमेंट की कि एक बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, मुख्तलिफ स्टेप बताए थे जिनके जरिए जो आप चीज़ों को जो है वो बेहतर बना सकते हैं। यहाँ पे एक एग्जाम्पल दी गई है, Crosby absolute of quality management को हम डिटेल में देखेंगे, आगे भी इस लेक्चर में ही आ रहा है। एक एग्जाम्पल हम यहाँ पे देख लेते हैं। Imagine you are a chef making pizza, कि आप एक शेफ हैं जो कि पिज्जा बनाता है। क्रॉस्बी इस बारे में उस शेफ को क्या नसीहत करेंगे, make each pizza exactly as customer order zero defect, के आप हर पिज्जा उस तरीके से बनाएं जैसे ये कस्टमर डिफेक्ट करता है। कस्टमर अगर बोलता है कि इसके अंदर मायोनीज ज़्यादा होनी चाहिए या ये स्पाइसी होना चाहिए, इसमें मसाला ज़्यादा होना चाहिए या इसमें चीज़ ज़्यादा होना चाहिए, तो एज पर कस्टमर इंस्ट्रक्शन आप जो है वो पिज़्ज़ा बनाएं ताकि जीरो डिफेक्ट हो। Use fresh ingredient and perfect जो रेसिपी, कि आप जो है वो परफेक्ट फ्रेश इंग्रेडिएंट यूज़ करें और आपकी जो रेसिपी है वो परफेक्ट होनी चाहिए। आपको पता होना चाहिए आपने कितनी मिर्चें डालनी है, कितने केचप डालना है, कितनी चीज़ डालनी है कस्टमर की रिक्वायरमेंट के accordingly. This way you save money and make customer. इस तरीके से आप पैसे भी बचा सकते हैं और कस्टमर को हैप्पी भी कर देंगे। क्रॉस्बी का मोटो क्या था, quality is not just a goal, it's only the goal. यानी कि क्रॉस्बी का मोटो यह था, स्लोगन ये था, उनका नारा ये था कि क्वालिटी सिर्फ मकसद नहीं है, क्वालिटी ही मकसद है। उसके बाद हम लास्ट टॉपिक देख लेते हैं इस लेक्चर का, Crosby absolute of quality management as for. जो ऐसे हमने पीछे बात की थी, क्रॉस्बी के एब्सोल्यूट ऑफ क्वालिटी मैनेजमेंट क्या है वो यहाँ पे हम देख लेते हैं। Quality is following Crosby, quality is following orders. इनके मुताबिक क्वालिटी जो है वो ऑर्डर फॉलो करती है। It is doing exactly what you are told, no fancy step, just clear instruction like making a sandwich as per the recipe. Quality Crosby ये कहते हैं क्वालिटी जो है वो ऑर्डर फॉलो करती है, आपको जो है वो इंस्ट्रक्शन दी गए हैं, आप बिल्कुल सेम उस पर काम कर लें, अपनी तरफ से कोई फैंसी स्टफ ऐड करने की कोशिश ना करें, जो आपको क्लियर इंस्ट्रक्शन दी गई है उसको फॉलो करें, जैसे कि एक सैंडविच आपने बनाना है रेसिपी के accordingly. No quality problem, only mistakes. Blame game की यहाँ पे बात कर रहे हैं, if something goes wrong find who goofed up. अगर कोई चीज़ गलत हो जाती है तो आपने ये देखना है कि कहाँ से गलती हुई है, किसकी वजह से गलती हुई है। Quality hiccup comes from different department. Quality के जो मसले मसाइल हैं वो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से आ सकते हैं। Quality folk not just measure and cheer for improvement. Quality folk जो हैं वो क्या करते हैं कि वो सिर्फ प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करते हैं कि हाँ भाई यहाँ पे प्रॉब्लम हमें आइडेंटिफाई होगी, उसके बाद उनका मकसद क्या होता है कि उसको इम्प्रूव करें और इम्प्रूव करके उस डिफेक्ट को ख़त्म करने के बाद उसकी खुशी मनाएं। Quality is always cheaper, money saver. Quality जो है वो हमेशा सस्ती होती है, मनी सेवर होती है, पैसे बचाती है। Doing thing right from the start it's is the money making money smart move. यानी कि अगर आप पहली दफ़ा चीज़ों को ठीक कर लेंगे तो आप इसमें पैसे जो है वो बचा लेंगे, एक मनी स्मार्ट मूव होगी। फिक्सिंग मिस्टेक कॉस्ट मोर। जब आप एक प्रोडक्ट पहली दफ़ा गलत बनाते हैं और उसके बाद उसको ठीक करते हैं तो पूरे प्रोसेस से उसको आपको दोबारा गुजारना पड़ेगा ना। और अगर एक प्रोडक्ट, एक एलिमेंट या एक गैजेट उसके अंदर जो लग रहा है अगर वो ख़राब हो गया तो आपको तो वो ज़ाया हो गया, तो इसका मतलब आपकी कॉस्ट लग गई। It's like building sturdy tree house. जैसे कि इसका मतलब इन्होंने एग्जाम्पल यहाँ पे ट्री हाउस की दी हुई है, लेकिन हम यहाँ पे एग्जाम्पल इसकी ये ले लेते हैं कि आप जो है अगर एक मोबाइल बना रहे हैं, कंपनी जो है वो मोबाइल डेवलप कर रही है, मोबाइल बनाती है, अगर उसने मोबाइल स्क्रीन जो है वो बनाते हुए इतनी ज़ोर से दबा दी कि वो स्क्रीन जो है वो बीच में से टूट गई या उसके कलर जो है वो ख़राब हो गए, तो वो पूरी स्क्रीन तो ज़ाया हो गई। अब आपको क्या करना पड़ेगा, वो स्क्रीन की जो कॉस्ट थी वो भी ज़ाया हो गई और दोबारा से स्क्रीन लगाने में जिस प्रोसेस से वो गुजरेगा उसमें एक और मोबाइल गुजर सकता था, एक और मोबाइल बन सकता था, तो उसमें एक ही प्रोडक्ट दो दफ़ा घूम गई, तो उसकी कॉस्ट भी लगी, मैन पावर की एफर्ट भी लगी और चीज़ भी ज़ाया हो गई। तो इस तरीके से क्या होता है कि अगर आप पहली दफ़ा में चीज़ ठीक नहीं करते तो आप पैसे नहीं बचा सकते, बल्कि उल्टा आपको नुकसान होता है। तो गाइज़ ये था आज का लेक्चर। I hope so आपको समझ में आ गया होगा। मैंने कोशिश की है कि पूरी डिटेल के साथ आपको समझाऊं। अगर आपको हमारे लेक्चर अच्छे लग रहे हैं, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट ज़रूर कर दिया करें। अगर आपकी कोई सजेशन है तो भी बता दिया करें। अगर आपको लेक्चर अच्छे लग रहे हैं तो गुड लिख दिया करें, जज़ाकल्लाह लिख दिया करें, हमारे लिए दुआएं कर दिया करें। आप अगर कमेंट करेंगे उससे क्या होगा कि ये यूट्यूब इस वीडियो को एंगेजिंग एल्गोरिथम यूट्यूब के ये समझेंगे कि ये वीडियो एंगेजिंग है, लोगों को पसंद आ रही है, क्योंकि बहुत कम लोग कमेंट्स करते हैं। जब आप कमेंट्स कर देंगे और लाइक कर देंगे तो यूट्यूब के एल्गोरिथम को लगेगा कि ये वीडियो अच्छी है और वो आगे मोर स्टूडेंट्स तक जो है वो इस वीडियो को शो करेगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। जब तक दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।